हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल आज के इस वीडियो में हम नेट के पार्ठिक्रम में संकलित इकाई दस आत्मकताद जीवनी तथा अन्य गद्द विदाई के अंतरगत एक कहानी यह भी कहानी के परिक्षा उपयोगी महत्पुर्ण बिंदुओं पर चर्चा खड़ेंगे तो आईए देखते हैं इस कहानी के महत्पुर्ण बिंदुओं को मन्नु भंडारी हिंदी की सुप्रसिद कहानिकार है यह हिंदी की प्रख्यात लेखी का मन्नु भंडारी जी के भावात्मक तथा सांसारिक जीवन की कथा यात्रा है इसमें उनकी पारिवारीक प्रिष्ट भूमी एवं उनके संगश्व के साथ साथ उनके एवं राजेंद्र यादब के आपसी संबंदों और उनकी रशनाओं के नेपत्य के स्रिजनात्मक सुत्र भी दिर्ष्टी गोचर होते हैं यह दो भागों में प्रकाशित हुई है मन्नू भंडारी हिंदी की सुप्रसिद्ध कहानिकार है मध्यप्रदेश में मन्दसौर जीली के भान पूरा गाउं में जन्मी मन्नू का बच्पन का नाम महेंद्र कुमारी था लेखन के लिए उन्होंने मन्नू नाम का चुनाव किया उन्होंने एमे तक सिक्षा पाई और वर्श्वतक दिल्ली के मिरांडा हाउस में अध्यापिका रही धर्म युग में धारावाहिक रूप से प्रकाशित उपन्यास आपका भंटी से लोग प्रिता प्राप्त करने वाली मन्नू भंडारी विक्रम विश्वविद्याले उज्जैन में प्रेमचन स्रिजन पीट की अध्यक्षा भी रही लेखन का संसार उन्हें विरासत में मिला उनके पिता सुक संपन्तराय भी जाने माने लेखक थे कहानी में एक प्लेट सैलाब मैं हार गई तीन निगाहों की एक तस्वीर यही सच है द्रिशंग को आँखो देखा जूट नायक खलनायक विदुशक अकेली यह कहानी सोमा वुगा नाम के पात्र को केंदर में रखकर लिखी गई है सोमा अपने पास परोस से गुलने मिलने के प्रियासों के बाबजूद अकेली पर जाती है यह उपन्यास विवाविचेद की त्रासदी में पिसरही एक बच्चे को केंदर में रखकर लिखा गया है एक इंच मुस्कान लेखक और पती राजेंद्र यादव के साथ लिखा गया उनका उपन्यास एक इंच मुस्कान पढ़े लिखे आधुनिक लोगों की एक दुखान्त प्रेम कता है जिसका एक एक अंक लेखक द्वय ने क्रमानुसार लिखा महाभोज यह उपन्यास नौकर साही और राजनिती में व्याप्त ब्रश्टाचार के बीच आम आत्मी की पीड़ा को उद्खाटित करता है इस उपन्यास पर आधारित नाटक अध्यदिक लोगप्रिय हुआ था इसी प्रकार यही सच है पर आधारित रजनि गंधा नामक फिल्म अध्यन्त लोगप्रिय हुई थी और उसको 1974 की सर्विस्रेष्ट फिल्म का पुरिसकार भी प्राप्त हुआ था पटकताएं में रजनी, निर्मला, स्वामी, दर्पन, नाटक में बिना दिवारों का घर आईए इस कहानी के पात्रों को देखते हैं मन्नु भंडारी के पिता, महत्वकांची, धुनके पक्के, यश और प्रतिष्ठा के प्रतिस्जग, अत्यन्त क्रोधी, सक्की, बच्चों के प्रतिस्जग वपरुपकारी थे लेखिका की मा, धैरिवती, त्याग और सहिशनुता की मोर्ती, अनपड, सबकी जरूरोतों को पूरा करने वाली घरेलू महिला, परंपरागत इवं निरिह पत्नी, स्ने और ममत्य से भरपूर मा शुशीला, लेखिका की बड़ी बहन, खूब गोरी, स्वस्त और हस्मुक्ती, डॉक्टर अंबा लाल, भंडारी जी के घनिष्ट मित्र, अजमेर के प्रतिस्ठित और सम्मानित व्यक्ती, लेखिका के भाशन को सुनकर प्रसंसा करने वाले कॉलेज की प्रध्यापिका सीला अग्रवाल, हिंदी की अध्यापिका, निडर, हिंदी साहितिके प्रति बच्चों को प्रेरित करने वाली, लेखिका को जीवन में संघर्ष करने की सिक्षा देने वाली, मन्युभंडारी लेखिका हीन भावना से ग्रस्त, निडर, काले रंगवाली, आत्म नेर्भर, देश प्रेमी, सुरिष्ट वक्ता, कमजोर वर दुबली पतली, उच्चा कोटी की सहित्यकार थी आईए इस कहानी के उद्देशे को देखते हैं एक कहानी यह भी पुस्तक में लेखी का मन्नो भंडारी ने अपने लेखकिये जीवन की कहानी उतार दी है यह उनकी आत्मकता तो नहीं है लेकिन इसमें उनके भावात्मक और सांसारिक जीवन के उन पहलों पर बरपूर प्रकास परता है जो उनकी रशना यात्रा में निर्णायक रहे एक ख्यात नामा लेखक की जीवन संगनी होनी का रोमांच और एक जिद्धी पती की पतनी होनी की इबाधाएं एक तरफ अपनी लेखे की ज़रूरतें महत्व कांचाएं नहीं और दूसरी तरफ एक घर को समालने का बोधिल दाइत्व एक मधूर आम आदमी की तरह जीवन की चाहा और महानुकलब्दियों के लिए ललकता आसपास का साहितिक बातावरन ऐसा कई कई विडोधा भाशों के बीच से मन्नु जी लगातार गुजरती रही लेकिन उन्होंने अपनी जीजेविशा, अपनी सादगी, आदमियत और रशना संकल्प को नहीं तूटने दिया आज भी जब वे अब उतनी मात्रा में नहीं लिख रही है ये चीजे उनके साथ है, उनकी संपत्ती है या आत्मस्मरन मन्नु जी की जीवन स्तीतियों के साथ साथ उनके दौर की कई साहितिक, सामाजिक और राजनितिक परिश्तितियों पर भी रोशनी डालता है और नई कहानी दौर की रशनात्मक बेकली और ततकाली लेखकों की उचाईयों नीचाईयों से भी परिचित करता है, साथ ही उन परिवेश गत स्तीतियों को भी पाठक के सामने रखता है जिन्होंने उनकी संवेदना को जग जोरा मन्यू जी की यह कहानी उनकी लेख की यात्रा के कई चोटे मोटे उतार चड़ावों की ही कहानी नहीं है, अपितु जीवन के उन बेरहम जंजा वातों और भुकंपों की कहानी भी है, जिनका एक जोंका एक जटका भी प्यक्ति को तहस नहस कर देने के लिए काफी होता है स्थिती में पहुँच गई है जहां उन्हें न दुख सताता है न सुख एक सास्वत सात्विक भाव में बनी रहती है और शायद इसी कारण वे फिर से लेखन के चेतर में सक्रिय हो गई है आईए देखते हैं इसकी कथावस्तो को आरम में लेखिका के पिता इंदोर में रहते थे वे संपन और प्रतिष्टित होने के साथ कोमल और समवेदन सील भी थे सिक्ष्वा और समास सेवा की उनकी विशेश रूची को आर्ट-दस वित्यारतियों के सदा उनके घर रहकर पढ़ने से समझा जा सकता था एक बार किसी गरीबी व्यक्ति के धोका दिये जाने पर वे आर्थिक मुसीवत में फसकर अजमेर आ गए एक अंग्रेजी हिंदी को उस पूरा करने पर भी जब धन नहीं मिला तो उनकी सकारात्मक्ता घर्ती चली गई और वे सदा के लिए बेहत क्रोधी, सक्की, जिद्धी और अहमवादी हो गए लिखीगा का जन्म मध्यप्रदेश के भानपूरा गाउं में हुआ था परंतु उसकी यादे अजमेर के ब्रह्मपूरी मुहले के एक दो मंजिला मकान में पिता की बिगडी मनस्तिती के साथ सुरू हुई पिता जी उपर की मंजिल पर बिखरी काफी हितावों में उलजे रहते थे और वह अपनी मा और पांच भाई बहनों के साथ नीचे रहती थी नवावी आदतों के आदी पिता त्याग मई पतनी और मम्ता मई अनपड मा पर जब तब परस्ते और सभी पर शप करते रहते परिश्दितियों को किसमत समझने वाली मा को लेकीका कभी अपना आदश नहीं बना सकी लेकीका की बड़ी बहन की स्टादी लेकीका की वावित किया कि उसने आपने अपनी आरंभिक कहान याउन ही पढ़ लिखी बरतमान सैरी जीवन में परोस की कमी उसे दुखी और चिंतित बनाती है पिता के दवारा उससे बड़ी बहन सुशीला के गोरेपन और सुन्दरता की प्रसंसा से जगे हीन बोधने उसे उसमें व बहाईयों के पढ़ने के लिए बाहर जाने पर पिता ने उससे उसे रसुई में समय खराब ना कर देश दुनिया का हाल जानने को प्रेरित किया घर में राजनेतिक पार्टियों की भैसों को सुन कर उसमें देश भक्ति की भाव ना जगी सन 1945 में सावित्रे गर्ल्स कॉलेज के प्रतम वर्ष में हिंदी प्राध्याइपिक का शीला अग्रवालने लेखिका में ना केवल हिंदी साहितिक के प्रतिरूची जगाई बल्कि साहितिक के सच को जीवन में उठाने के लिए भी प्रेरित किया सन 1946-47 के दिनों में लेखिका ने घर से बाहर निकल कर देश सेवा में सक्रिय भूमी का निभाई हर्तालों जिलू सोवर भाशनों में भाव लेने से छात्राइं भी प्रभावित होकर कॉलेजों का बहिशकार करने लगी प्रिंसिपल ने कॉलेज से निकाल ले जाने का नोटिस देने से पहले पिता को बुला कर शिकायत की तो वे क्रोधित होने के बदले लेखिका की निर्त्रित्व सक्ती देख गद हो गए एक बार जब पिता ने अजमेर के व्यस्त चौराहे पर बेटी के साथियों के बीच अकेले धारा प्रवाह क्रांतिकारी भाशन की खबर मित्र से सुनी तो पिता को लेखिका घर की मर्यादा लांगती लगी दूसरे मित्र से उसी भाशन की प्रसंसा सुन करवे गद्ध भी हो उठे बेटी में वे अपने देखे सपनों को पुरा होते देखने लगे लेकिका को भी इसका ऐसास था कि इसमें पिता के अनेक गुन अवगुन स्वभाविक रूप से आ गए हैं फिर भी पिता के स्वभाव की विशिष्टा विशिष्ट बनने की चा और सामाजिक छवी को ना बिगरने देने के अंतर विरोत को वह पुर्णता ना समझ पाई देश की आजादी की खुशी से वह फूली नहीं समाई आईए देखते हैं इसके महत्वण पंक्तियों को हर कथाकार अपनी रशनाओं में भी दूसरों के पहाने से कहीं न कहीं अपने जिंदगी के अपने अनुभव के टुकरे ही तो बिखेटा रहता है जो कुछ मैंने देखा जाना अनुभव किया सबदसा उसी का लेखा जो खा है यह कहानी कोई भी लेखक ना तो संपर्क संबंद विहीन हो सकता है ना परिवेश निरपेक्ष मैंने ना तो इसमें वर्नित तत्थ्यों को तोड़ने मरोंने की कोशिश की है ना अपनी किसी दुलभावना के चलते उन्हें विक्रित करने की जो कुछ लिखा एक आवेग हीन तटश्टता के साथ ही लिखा है अगली पंगती, पहस करने की फितरत तो छुट्टी गुट्टी में मिली थी हमें अगली पंक्ती, पिता वाधसल्य से भरे पिता एक ही आदमी के कितने कितने रूप होते हैं, यह मैंने तब ही जाना था अगली पंक्ती अपने हाथ खर्च के पैसों से जो मैं पहली दो पुष्टके मैंने खरी दी थी वे दादा कॉम्रेट और पार्टी कॉम्रेट ही थी अगली पंक्ती जब रंगों में लहू की जगर लावा भैता हो तो सारी निशेद, सारी वर्जनाई और सारा भै कैसे धुस्त हो जाता है अगली पंक्ती सताब्दी की सबसे बड़ी उपलब्दी 15 अगरस उनीसो शेटालिस अगली पंक्ती अपनी मिट्टी को छोड़ कर कोई रह सकता है क्या एक मुस्लिम बाबा का कथन जो विवाजन के बाद पाकिस्तान चले गए थे और दुबारा लोडने पर यह कहा था अगले पंक्ति, बिना तटस्टिता के कलम उठाना लेख किये कर्म के प्रती बैमानी होती है अगले पंक्ति, बाली गंज सिक्षा सदन में मन्नु भंडारी ने अपनी पहली कहानी लिखी अगले पंक्ति, सुईकिर्टी की सान पर चटकर ही शायद आत्म विश्वास को ऐसी धार मिलती है अगले पंक्ति, भैरप्रशाद गुरू गुप्त ने मन्नु भंडारी की शादी के बाद कहा मन्नु भंडारी मेरी खोज है और राजिंद्र यादव की प्राप्ति अगले पंक्ति, मन्नु भंडारी की दो कहानी जो कहानी पत्रिका में छपी उसमें उनका चित्र नहीं था जिस कारण उनके पास दो पत्र ऐसे आए जिसमें प्रिये भाई लिखा हुआ संबोधन था इस संधर में उन्होंने लिखा है प्रसंसाल लड़की होने के नाते रियायती बिल्कुल नहीं है अगली पंक्ति, सहज रशनात्मक्ता के लिए एक नौक्ति, नौसीखियापन एक खास तरह की अबोधता साहयक होती है सायद भी अगली पंक्ति, वैधव्य आरंबिक दुख के बाद एक स्विक्र्थ सत्य हो जाता है और उसकी यातना कम हो जाती है पर परित्यक्ता का दुख पती है पर साथ नहीं रखता तो इसमें अकेलेपन के साथ अपमान का दंस और जूर जाता है अगली पंक्ति, घटी हुई घटना यदि एक वास्तविक ब्योडा भर है तो कहानी उसी घटना पर आधारित एक कलात्मक स्रिजन अगली पंक्ति, हर सफल कहानी किसी कला विहीन प्योडे की कलात्मक प्रस्तूती मात्र ही नहीं होती बल्कि उसके साथ जीवन के किसी पक्षे का समक्र सत्ते भी उजागर करती है यही कहानी की सफलता है उसकी सार्थकता है अगली पंक्ति पाठक निर्पेक्ष लेखकों का एक वर्ग है और हमारे यहां जिसकी मान्यता है कि पाठकों की सीमि संख्या ही रशना की उतकर्ष्टता का पैमान है अगली पंक्ति मैं नहीं सोचती कि लोक प्रियता कभी भी रशना का मानग बन सकती है अगली पंक्ति एक ही पेशे के दो लोगों का साथ जहां कहीं सुविधाएं जुटाता है वहीं दिक्कतों का अंबार भी लगा देता है अगली पंक्ति लेखक तो मुल्यों की वकालत कता है अगली पंक्ति और फिर रजना का छेतर कोई रेसकोष तो है नहीं जहां घुर दौर या बच्चों की दौर होती हो और पहला दूसरा तीसरा स्थान तै हो होता हो अगली पंक्ति यह सच है कि मैं किसी पंत से ना तब जुरी थी ना बात में मेरा जुराव अगर रहा है तो अपने देश से चारों और फैली बिक्री जिंदगी से जिसे मैंने नंगी आँखों से ही देखा है बिना किसी वाद का चस्मा लगाए और वेडी रचनाए इस बात का प्रमान है योग्यता प्रतीभा छमता के बाद जूद हासिये में परा कुछ समय के लिए ही सही आदमी सारे प्रयत्न करके भी पिछ़़ जाने के दंसेव जी अपनी जिद गाठों को नहीं खोल पाता सफलता का सपर्ष कैसे अनायास ही उन्हें खोलता चलता है अगली पंक्ति मा अगर बच्चे को रखे तो मा और अगर बाप बच्चे को रखे तो वह बाप ना होकर आया नो कर कैसे हो गया राजिंद्र यादव जब बच्चे को सम्हालने में आना कानी कर रहे थे तब का प्रसंग है या प्यार का एक भार भी होता है एक तायत भी होता है अगली पंगती गलत का केवल विरोध करने भर से जिम्मेदारी पूरी नहीं हो जाती उससे असयोग करना भी जरूरी है अगली पंगती एक ही छेतर में बराबरी की टक्कर के साइद दिकार क्या दूर रहकर पास बनी रह सकते हैं राजिंद्र यादव और मोहन राकेस के तूरते संबंद के प्रसंग में है अगली पंगती राजनीती की सत्रंज पर आमादमी तो सुरू से ही मात्र मोहरा भर रहा है अगली पंगती अर्चना वर्मा बन्नो भंडारी से कहती है मन्नु जी आप और सब लिखना छोर करकेवल नाटक लिखे अगली पंगती साहित्य से जुरा होना भी कभी-कभी संकट मोचक बन जाता है अगली पंगती यो साइंस का विद्यारती पर उसके बावजूद मेरी लिखी चीजें पढ़ता ही नहीं उन पर कभी-कभी सुझाव भी देता था अगली पंगती अजीब विंडब मना ही है या मेरे जीवन की कि घर के रोज मर्रा के कामों में ना मेरी कभी कोई दिल्चस्पी रही ना नियमित रूप से मैनिंग उन्हें कभी किया पर मानसिकता सायद मेरी घरेलू औरत की ही है अगली पंगती पर प्रश्न तो यह होता है कि भिंड़रा वाला को अकालियों के खिलाब तयार किसने किया था इंद्रा जीन ने ही तो और यह सारा खेल राजनिती का है कुछ लोग जिसके सिकार होते हैं और मारे चाते हैं हजारो हजार निहायत निरीद ने दोश और बेगुना अलोग अगली पंगती सत्रू को परास्त करने के लिए चली राजनिती की यह चाल जब उल्टी बढ़ जाती है तो उलटकर यह आपको धरासाई कर देती है अगली पंगती अक्षर प्रकाशन से राजेंद्र यादव के संपादन में हंस का पहला अंग प्रकाशित हुआ अगस्त सन 1986 में अगली पंगती सक्त भाशा का भी एक लेख की संयम होता है अगली पंगती एक भविश यहीन जुन्दगी अपने अतीत के उजले धुन्दरे पक्षो के साथ ही तो लिपट्ती चिपट्ती रहेगी अगली पंगती आदमी यदि निरंतर लिखता रहे तो कितनी आपदाओं विपदाओं को सहजी दर किनार कर सकता है अगली पंगती निश्रिक्रे मन के चलते तो छोटी छोटी बाते भी आपके लिए असा ही हो जाती है मैं नास्तिक नहीं हूँ गहरी आस्ता है मेरी पर उसके बावजूत मंदिरों या तिर्थस्तानों में जाने में मेरा मेरी न कभी रूची रही नसंसकार अगली पंगती कहां रखा है पैसे में वह संतोस वह सुखद अनुभूती जो कुछ भी रचते समय अपने भीतर जागती है अगली पंगती चार पन्ने काले की ये नहीं और छपास छूटने की छूटने लगती है नए लेकोगों के संदर्व में अगली पंगती कितना जरूरी होता है आद्मी के लिए नितांत अपना साथ राजेंद्र याजब से अलग होने के बाद मन्नो भंडारी जब अकेले रहने लगी तब का प्रसंग है या अगली पंगती प्रत्यक विक्ति की जिंदिगी में अपने अंतरंग संबंदों के कुछ नीजी पन्ने होते हैं इतने नीजी की उनकी या नीजितां ही उन्हें जग जाहिर करने में बादक बन जाती है अगली पंगती औरत के मन में एक वार यदि संदेह के अंकोर उगाएं तो फिर कोई भी रहसे बहुत दिनों तक रहस नहीं बना रह सकता अगली पंगती प्रभुत्यकेवल उसी का हो सकता है जो परिवार का भरन पोशन करे प्रभुत्यकेवल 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 जाती है